Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके सामने एक बहुत ही खूबसूरत क्रोशिया की डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। इसे बनाने के लिए पहले हम 30 चेन बनाएँगे। मैंने 30 चेन बना ली हैं। अब हम तीन चेन छोड़ करके, एक, दो, तीन तीन चेन छोड़ करके एक डबल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। फिर चार चेन छोड़ेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांचवी चेन में दो डबल क्रोशिया एक साथ बनाएँगे। ये पहले एक डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दूसरी डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर एक चेन बिनेंगे, ये एक चेन बिनेंगे और फिर इसी चेन से दो डबल क्रोशिया और बनाएँगे। ये इस तरह से, इस तरह से एक चेन में हमने चार डबल क्रोशिया बनाई हैं। अब फिर हम चार चेन छोड़ करके ये एक, दो, तीन, चार, चार चेन छोड़ करके एक डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दूसरी डबल क्रोशिया बनाएँगे, दो डबल क्रोशिया हो गई, फिर एक चेन बनाएँगे, फिर दो डबल क्रोशिया इसी चेन से बनाएँगे जैसे कि हमने पहले बनाई थी, उसी तरह से ये चार डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर हम चार चेन छोड़ करके इसी तरह से चार डबल क्रोशिया बनाएँगे। लास्ट में ये चार चेन छोड़ करके, एक, दो, तीन, चार, चार चेन छोड़ करके हम दो अलग अलग चेन से दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये इस तरह से एक और इसके बाद वाली चेन में ये दूसरी डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर तीन चेन बिनेंगे इसी कलर से, ये एक, दो, तीन, और इस तरह से फंदे ये नमूने को पलट देंगे। अब दूसरी लाइन में हम ये एक तो हमारा एक डबल क्रोशिया के ऊपर चेन से एक डबल क्रोशिया बन चुकी है, दूसरी डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। फिर हम ये जो चार हमने डबल क्रोशिया बनाई हैं, इनमें जो बीच में एक चेन है, इस जगह पर क्रोशिया डाल करके दो पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसी तरह से इसके बाद वाली जो डबल क्रोशिया बनी है इसमें भी इसी तरह से बनाएंगे और पूरी लाइन इसी तरह से बनाते चले जाएंगे। इस लाइन के लास्ट में हमें दो डबल क्रोशिया बनानी है, जैसे कि मैंने पहली वाली लाइन में बनाई थी। तो एक डबल क्रोशिया इस तरह से बना लेते हैं और दूसरी डबल क्रोशिया जब बनाते हैं ये तब अब हम यहाँ पर ऊन जोड़ लेंगे। अब इस तरह से दूसरा ऊन जोड़ लेते हैं। अब तीन चेन बनाएंगे और इसको इस तरह से पलट लेंगे। पहली डबल क्रोशिया के ऊपर तीन चेन से एक डबल क्रोशिया बन गई है वाइट कलर से। दूसरी डबल क्रोशिया के ऊपर ये एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये इस तरह से हमने ये एक डबल क्रोशिया बना ली है। अब ये जो दो होल हैं, ये एक ये और एक इसके नीचे वाला, यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। ये इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर दूसरी डबल क्रोशिया यहाँ से बनाएंगे, ये इस तरह से, और फिर ये इस तरह से डबल क्रोशिया बन जाएगी। फिर हम ये जो ये चार हमने डबल क्रोशिया बनाई हैं, दो डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, यहीं पर इसी तरह से फिर से बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया, एक चेन, फिर दो डबल क्रोशिया, जैसे पहले बनाई थी उसी तरह से बनाएंगे। ये इस तरह से बना लेंगे। फिर हम उसी तरह से जैसे पहले हमने किया है, ये दोनों होल लेंगे, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, और यहाँ पर इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये इस तरह से छोड़ देंगे। फिर से दूसरी डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये इस तरह से ये बना लेंगे। फिर इसी तरह से इस पर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से पूरी लाइन बनाते चले जाएंगे। ये तीसरी लाइन दो डबल क्रोशिया आखिर में बना करके पूरी हो गई है। अब हम तीन चेन बनाएंगे। ये तीन चेन बन गई हैं, पलट लेंगे और फिर हम ये जो एक डबल क्रोशिया बनी थी, दो डबल क्रोशिया में एक डबल क्रोशिया चेन से बन चुकी, दूसरी डबल क्रोशिया पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। और ये जो चार डबल क्रोशिया बनी थी इन पर इसी तरह से बनाएंगे जैसे हमने पहली और दूसरी लाइन में बनाया है। दो लाइनें हम उसी तरह से फिर से बनाएंगे। चौथी और पांचवी लाइन मैंने पहली लाइन और दूसरी लाइन की तरह बना ली है। अब पहले की तरह ही दूसरा कलर लगा लेंगे। अब दूसरे कलर से तीन चेन बना लेंगे, इसको पलट लेंगे। ये दूसरी डबल क्रोशिया पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर ये जो दो होल हैं ऊपर का और नीचे का, तो नीचे वाले होल से एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। फिर एक और डबल क्रोशिया इसमें बनाएंगे इस तरह से, और ये तीनों को एक साथ लेकर के एक फंदा बना देंगे। इसके बाद ये जो चार डबल क्रोशिया बनी हुई हैं इनमें बीच वाले होल से ये चार डबल क्रोशिया उसी तरह से बनाएंगे जैसे पहले बनाई है।
एक चेन, दो डबल क्रोशिया, एक चेन, फिर दो डबल क्रोशिया। इसी तरह से बनाते हुए पूरी लाइन बनाते चले जाएंगे। इस तरह से बनाते हुए ये कैट स्टिच बनती चली जाएगी और ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन के रूप में उभरेगी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हों तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, comment करें और शेयर करें। Thanks.